नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज हमारी जो डिस्कशन रहेगी MBBS in abroad के बारे में। बहुत सारा कंपटीशन है MBBS in abroad का मार्केट के अंदर, मार्केटिंग स्टार्ट हो गई है, डोर टू डोर मार्केट है MBBS in abroad की। अलग अलग कंसल्ट कंसल्टेंटों ने अपने सेमिनार लगाने स्टार्ट कर दिए हुए हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप की मतलब मोटिवेशंस देते हैं हर एक स्टूडेंट को। बट मैं तो कैमरे पर बैठ के ही यहीं पर बच्चों को फैक्ट बता देता हूँ। जिन्होंने जाना होता है, जिनको जजमेंट होती है, वो इमीडिएटली आकर अपना केस प्रोसीड करते हैं Crown Immigration के थ्रू, क्योंकि उनको आइडिया हो जाता है कि फैक्टली मार्केट के अंदर क्या चल रहा है। promoted countries के बारे में मैं बार बार रिपीट करता आ रहा हूँ अपने चैनल के ऊपर कि लोग किस टाइप का मोटिवेशंस भेजते हैं। डॉक्टर की डिग्री बहुत बड़ी होती है, सबसे बड़ा प्रोफेशन है, और देखो डॉक्टर बनना है तो सामने वाला एक्स वाई जेड फीस मांगता है तो आप देने के लिए तैयार रहते हैं, बट आप अपने लेवल पर कोई भी एफर्ट नहीं करते हैं, देखते नहीं हैं, गूगल में जाकर किसी से इंफॉर्मेशन नहीं लेते हैं, सिर्फ सामने वाले के मोटिवेशन में आते हैं। और सबसे ज़्यादा ट्रैपिंग कहाँ पर है इस प्रोफेशन के अंदर? आपके दोस्त मित्र वो आपको मोटिवेट करेंगे क्योंकि उनको कमीशन कमाना है। उसका फ्रेंड गया था, सर मैं आपको वहाँ लेकर जाऊँगा, मेरे आगे दो फ्रेंड वहाँ पर गए हुए हैं, वो जो दो फ्रेंड है वो भी रेफरेंस देते हैं कि आप उस कंसल्टेंट के पास चले जाएं। हर एक जहाँ पर ये पूरे का पूरा सर्कल है, हर एक बंदे ने अपना कमीशन कमाना है। पैसा हमने भी कमाना है, बट हमने पैसा फैक्ट बताकर कमाना है कि this is the fact MBBS का। उसके बाद डिसीज़न आपका है कि आपने फर्दर करना क्या है। तो मैंने सिर्फ एक हमारी ही एक ऐसी एजेंसी है जिसने इटली को स्टार्ट किया था, MBBS in Italy. मैं पिछले चार या पाँच साल से MBBS in Italy को प्रमोट करता आ रहा हूँ। मेरी बहुत सारी पुरानी वीडियोस देख लें, उसको देखने के बाद मार्केट के अंदर और बहुत सारे कंसल्टेंट आए, लेकिन इस साल बहुत मतलब ड्रॉबैक मिला है हमें इटली का, वो भी मैं बताऊंगा इस वीडियो में। देखो, जब भी कोई एक्सपीरियंस अगर चीज़ गलत होती है तो मैं गलत भी जो होता है मैं सामने बताता हूँ कि ये गलती हुई है, ताकि ऐसी गलतियाँ अनदर जो लोग हैं या बच्चे हैं इनोसेंट, वो इस टाइप की चीज़ों के बीच में फंसे ना। अभी गलती क्या है वो भी हम बताएंगे कि क्योंकि अभी इटली का जो MBBS है वहाँ की आठ दस बारह यूनिवर्सिटी हैं पब्लिक जो इंटरनेशनल स्टूडेंट को MBBS में एडमिशन प्रोवाइड करती हैं। हर एक यूनिवर्सिटी की कैपेसिटी है बीस है, तीस है, चालीस सीट है, डिपेंड है कौन सी यूनिवर्सिटी के अंदर जा रहे हैं। और छोटी सी कंट्री है, अगर मैं इंडिया के साथ कंपेयर करूं, वर्ल्ड लेवल का कंपटीशन है, हर एक लोगों को पता चल गया है कि इटली में क्या बेनिफिट है MBBS के। हमारी वीडियो देखने के बाद और भी लोगों ने बहुत प्रमोट किया, not in India another countries में भी बहुत प्रमोट किया। और इसके लिए आई टेस्ट की रिक्वायरमेंट रहती है जब आपने इटली में एडमिशन लेना है। तो इस साल क्या रहा है उसका मैं फैक्ट बताऊंगा।
तो आई मेट टेस्ट के जो पूरे वर्ल्ड वाइड कंट्रीज़ में ये लेकर चलिए पंद्रह सोलह सेंटर हैं पूरे वर्ल्ड वाइड कंट्रीज़ में जहाँ पर बच्चों ने अपना आई मेट का टेस्ट देना होता है। तो जब इनकी डेट ओपन हुई आई मेट टेस्ट का, उन्होंने पोर्टल ओपन किया कैम्ब्रिज वालों ने, तो विद इन ए आधा घंटा और एक घंटे के अंदर पूरे के पूरे इंडिया के स्लॉट बुक हो गए थे जिन बच्चों ने एडमिशन देना, जिन बच्चों ने इस टेस्ट में अपेयर होना था। मेरे अपने भी बच्चे थे, वो भी बेचारे नहीं कर पाए। हमने सिर्फ आई थिंक बारह तेरह बच्चों को ही रजिस्टर्ड कर पाए जो इंडिया के अंदर सेंटर था, और कम से कम मेरे पास बारह तेरह बच्चे अभी तक रजिस्टर्ड नहीं हो पाए क्योंकि स्लॉट ख़त्म हो गए, आ, मिली नहीं सीट्स, मतलब डिमांड ही इतनी थी। सेंटर एक ही बनाते हैं गुड़गांव के अंदर। अभी ये देखिए जो नीट टेस्ट होता है इंडिया के अंदर, उसके अंदर 16 लाख एप्लीकेशन पड़ती हैं, 16 लाख बच्चे अपनी एप्लीकेशन भरते हैं, 16 लाख बच्चे। तो अभी प्रमोशन इतनी थी, सेंटर एक है यहाँ पे, और इंडिया पूरी की पूरी कंट्री का देखिए आप हाल के लोगों ने कितने बच्चों ने अप्लाई किया, विद इन आधे घंटे के अंदर सारी स्लॉट फुल हो गई। अभी उसके बाद फिर क्या हुआ, जो हमारे पास अपनी टेक्नीशियंस थी, इमीडिएटली मैंने उन कुछ बच्चों को सजेस्ट किया कि अभी भी आप इसको भरना चाहते हैं तो नियर बाई कंट्रीज़ है वहाँ पर भर दीजिए। तो कुछ बच्चों के मैंने बेचारों के जो माने थे, जो अफोर्ड कर सकते थे कि हाँ हम अफोर्ड कर सकते हैं, हम फ़ॉरेन में जाके भी इसका टेस्ट देते हैं, उनका हमने टेस्ट किसी का दुबई में भराया, किसी का अजरबैजान में भराया, किसी का हांगकांग में भर भरवाया है। तो वो कंट्री में जाने के लिए तैयार हो गए। और जो नहीं अफोर्ड कर सकते थे, क्योंकि इटली फ्री के नाम पे प्रमोट होती है, इसमें कोई शक नहीं है, फ्री में वो प्रोवाइड करती है इंग्लिश मीडियम में। बेचारे गरीब लोग भी होते हैं इसके अंदर, जिन स्टूडेंट ने अप्लाई किया था कि सर हमारा ड्रीम है कि हम ज़रा MBBS करें लेकिन हमारे पास पैसा नहीं, चलो हम इसमें लक जमाते हैं, वो फ़ौरन में कैसे जाकर टेस्ट दे पाएंगे। तो वो बच्चे सफल हुए हैं, जो अफोर्ड कर सकते थे उन्होंने अफोर्ड किया, वो गए हैं। तो अभी इटली का मैं इसमें बताने का कारण ये था कि डिमांड बहुत है, कंपटीशन बहुत है हर एक चीज़ का, तो आपको एवरी टाइम प्रिकॉशंस लेना पड़ेगा। इंडिया का मैंने हाल बता दी कि 16 लाख पिछले साल एप्लीकेशन पड़ी थी, अभी नीट का एग्ज़ाम होना है तो इस साल देखो कितनी पड़ती हैं। MBBS की डिमांड ही इतनी है, कंसल्टेंटों ने घर घर जाकर ऑफिस खोले हुए हैं, मार्केटिंग ऐसी है, मोटिवेशन इतना है। एक बार कोई बच्चा क्वेरी के लिए फ़ोन किसी कंसल्टेंट को कर दे तो उसको रेगुलर उस ऑफिस से फ़ोन जाना स्टार्ट हो जाते हैं, इतना मोटिवेशन दिया जाता है। बट हमें कोई बच्चे का फ़ोन आ गया, फैक्ट बता देता हूँ कि भाई ये सिचुएशन है, करना तो ठीक है, नहीं तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अभी जर्मनी का भी फैक्ट मैंने बताया था पीछे, अभी जो हमारे ए, कुछ गलत कंसल्टेंटों ने, एक दो एजेंसीज़ हैं इंडिया के अंदर ही, अभी मैं नाम नहीं लूँगा इस वीडियो में, उन्होंने डॉक्टरों के साथ स्कैम किया है। उन्होंने डॉक्टरों के साथ जिन्होंने MBBS की हुई थी उनको जर्मन के अंदर भेज दिया है कि आपका वहाँ जाकर रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, ऐसे मोटिवेशन के मोटिवेशन से। वो बच्चों ने वहाँ पे बारह बारह चौदह चौदह लाख रुपया खर्च के बेचारे गए हैं, लेकिन रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ, क्योंकि झूठ है प्रोफेशन के अंदर, फैक्ट नहीं है, और आपने भी उसी के में ज़्यादा बिलीव करना जो आपको मोटिवेशन देता है। तो अभी प्रमोटेड कंट्री है यूक्रेन की, तो इतनी प्रमोशन है, इतनी प्रमोशन है, हर एक बंदा यूक्रेन को प्रमोट करता है। बच्चे ने अगर कहीं अच्छी कंट्री में, अच्छी यूनिवर्सिटी में भी जाना तो उसको मोरक्को यूक्रेन में ले आते हैं। और यूक्रेन को मैं सबसे ज़्यादा promoted कंट्री कहता हूँ कि यहाँ तो बिल्कुल नहीं जाना चाहिए यूक्रेन में, तो बिल्कुल टोटल पैसा waste, money waste, time waste है। कारण कारण क्या है कि वहाँ पर करप्शन का लेवल लेकर चलें, करप्शन तो चलो सारे कंट्री में वहाँ पे करप्शन, क्रोक टेस्ट भी है, चलो क्रोक टेस्ट भी मानते हैं। उसके बाद जो कंसल्टेंट अपनी फीसें लेते हैं वन टाइम तीन तीन हज़ार डॉलर, पच्चीस पच्चीस सौ यूरो वहाँ जाकर, यहाँ पर भी डेढ़ दो लाख रुपया, दिस इज़ द सबसे घटिया काम है। अगर जाना भी है तो ये जो फीसें हैं वो मैं डाइजेस्ट ही नहीं होती। मैं कहा इस कंट्री में क्या करने जाना है, मैं तो बिल्कुल किसी को रिकमेंड नहीं करता ये कंट्री, क्योंकि हम मुझे मालूम है एजुकेशन का, मैं सौ कंट्रीज़ को रिप्रेजेंट करता हूँ, सौ कंट्रीज़ में हम इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को, बच्चा फिर यूक्रेन की ओर ही जाता है, जितना मर्जी मैं हम उसको बताता हूँ। अगर आपने MBBS करनी ही है फॉरेन कंट्री से, सबसे पहले मैंने उन कंट्रीज़ को प्रेफर करता हूँ जिनका इंफ्रास्ट्रक्चर है, जिनका कोई नाम है। मैं चाइना को रिकमेंड कर सकता हूँ, मैं रशिया की फेडरल यूनिवर्सिटीज़, वहाँ की भी मैंने कहूँगा फेडरल यूनिवर्सिटी, रिसर्च यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लें, वहाँ की स्टेट यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन ना लें, वहाँ पर जाइए। जिन यूनिवर्सिटी को भी स्टैंडिंग है, एटलीस्ट उनका क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग तो चेक करिए उन यूनिवर्सिटी का ना। आपने वो नहीं चेक करना है, आपने जाना है आर्मीनिया, मैंने जाना अजरबैजान, मैंने जाना जॉर्जिया, वहाँ पर क्या डॉक्टर बनोगे इस छोटी छोटी कंट्री में, जहाँ की पॉपुलेशन दस दस पंद्रह पंद्रह लाख की है, वहाँ पर कितने के मरीज होते होंगे, कि कैसा उनका हॉस्पिटल का इंफ्रास्ट्रक्चर होगा। ये this is the fact I am telling. अगर जाना है कंट्री की कोई पॉपुलेशन है, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर है, उन कंट्री में कोई उसकी कोई क्यूएस रैंकिंग तो चेक कर लीजिए एटलीस्ट। दो दो तीन तीन साल हुई हैं प्राइवेट यूनिवर्सिटी खुले हुए MBBS के लिए, ये MBBS की कोई चार साल कोई पाँच साल की स्टैंडिंग है प्राइवेट यूनिवर्सिटी में, वहाँ पर डॉक्टर बनने के लिए आप जा रहे हैं तो आप पेशेंट से क्या मतलब क्या ट्रीटमेंट करोगे पेशेंट की अगर उन यूनिवर्सिटीज़ में MBBS करके आ जाएंगे जहाँ पर कोई एजुकेशन का कोई स्टैंडर्ड नहीं है, ना कोई कोई एजुकेशन वहाँ पर कोई आपने क्लिनिकल कोई प्रैक्टिस की हुई है। तो जाना है चाइना में जाए, चलो चाइना में भी प्रॉब्लम, मतलब जिन्होंने ये छोटी छोटी कंट्रीज़ में जाता हूँ उनको मैं कंपेयर करता हूँ कि आप उनमें देखिए, आप रशिया की फेडरल यूनिवर्सिटीज़ में देखिए वो भी नहीं है, तो आप कजाकिस्तान की वहाँ के साठ से सत्तर सत्तर साल पुरानी यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनका QS ranking at least QS ranking ज़रूर चेक करें, उसकी स्टैंडिंग ज़रूर चेक करें। किसी भी यूनिवर्सिटी में जाना है किसी के मोटिवेशन में नहीं आना, प्राइवेट यूनिवर्सिटी को अवॉइड करें। मैं तो ये बार बार बताता हूँ कि अगर आपने जितनी भी जीएसएस जितनी भी ये रशियन स्पिल्ट कंट्री है, सोवियत यूनियन कंट्रीज़ है, आप बेलारूस में अगर मतलब जाना है वहाँ पर भी पता क्या है, मैंने तो सर मैंने तो ये अपनी बेलारूस स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी में ही जाना है, वहाँ पे तो रोबोटिक से ट्रीटमेंट फलाना दिया जाता है। मैं कहूँगा नहीं भाई गोमल में चले जाओ, उससे फीस भी कम मिलेगी। है तो अगर MBBS इंडिया में कर रहे हैं किसी भी कॉलेज गवर्नमेंट में, तो उसकी भी वैल्यू उतनी है, उसमें ऐसा तो नहीं है। तो अगर आप गोमल में कर लेंगे तो मैंने जाना, अच्छा वहाँ जाके भी चीखे मारते हैं, सर बहुत गलत तरीके से मैंने भेजा। किर्गिस्तान में, किर्गिस्तान में जा रहे हैं कि मैं हैरान हूँ, कंट्री का स्टेटस चेक करें, वहाँ पर तो पाकिस्तानी स्टूडेंट सफर्ड हैं। पाकिस्तान मेडिकल काउंसिल ने ना सारी की सारी किर्गिस्तान की यूनिवर्सिटी को ना ब्लैक लिस्टेड कर दिया है। पाकिस्तान क्या है कंट्री वहाँ पे, अब इंडिया देखिए क्या कंट्री है, वहाँ पर इंडियन स्टूडेंट पढ़ने के लिए जा रहे हैं। मैं उज्बेकिस्तान में, मैं क्या यार कमाल कर दिया, ऐसी कंट्री छोड़ो मत जहाँ से डॉक्टर बन के ना आए। लोग चाहते हैं कि ईजी में डॉक्टर बन जाएं। अगर आपने डॉक्टर बनना है, आपको सीरियसली जैसे नीट टेस्ट के लिए आप दो दो साल पहले प्रिपरेशन कर देते हैं नीट टेस्ट के लिए। आपने डॉक्टर बनना है तो आपके पेरेंट्स कहते हैं चलो आपको मैं कोटा में कोचिंग दिलवाता हूँ, कोटा में बहुत अच्छे सेंटर होते हैं, दिल्ली में दिलवाता हूँ, दो दो साल पहले। अगर अच्छी कंट्री में MBBS करने के लिए जाना है तो आपको एक एक साल पहले, छः छः महीने, दो दो साल पहले प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, प्लानिंग करनी पड़ेगी। अगर आपने ये promoted कंट्री, गधे घोड़ों जैसी कंट्री में जाना है तो आप मुझे कल डॉक्यूमेंट दो तो कल एडमिशन आ जाएगा, सौ परसेंट वीज़ा है, कोई कंपटीशन नहीं है, पचपन परसेंट वाले को एडमिशन मिलता है, पचास परसेंट वालों। अगर पैसे फॉरेन में खर्चने हैं एटलीस्ट उन यूनिवर्सिटी का स्टैंडर्ड तो देखो आप। अभी प्रमोशन बहुत स्टार्ट हो चुकी है, यूक्रेन भेजेंगे, फलाना भेजेंगे, हमारे पास आए, बजट आपका क्या है मैं उसको देखने के बाद बताऊंगा कि हाँ मैं आपको इन इन कंट्रीज़ में भेज सकता हूँ। आपने यूके से जाकर MBBS करनी है, आपका बजट बीस पच्चीस लाख का है साल का, अस्सी परसेंट से ज़्यादा नंबर है, तो I will definitely recommend you, you will do the अपना यूके से MBBS करे, उसके एंट्रेंस एग्जाम्स हैं दो तीन, मैं उनके बारे में भी बताऊंगा। वहाँ पर अफोर्ड नहीं कर सकते, मैं यूके की पैरेलल की कंट्रीज़ बता सकता हूँ, यूके के कैंपस है वहाँ के अंदर कौन सी है, साइप्रस है मेरे पास यूरोपियन कंट्री, माल्टा है मेरे पास यूरोपियन, इवन आप उन कंट्रीज़ में सेटल भी हो सकते हैं, आपको अच्छे से अच्छे प्लेटफॉर्म मिल सकते हैं। तो आप रशिया में या अपना ये यूक्रेन में क्या सेटल होंगे, तो जॉर्जिया, आर्मीनिया, अजरबैजान में क्या सेटल होंगे डॉक्टर बनने के बाद, ऐसे क्या आपको मिलेंगे कहीं? हाँ, आपने कोई डुप्लीकेट डिग्री लेनी है, आपका अपनी बहुत अच्छा हॉस्पिटल चल रहा है, सिर्फ हम डिग्री का मतलब है, फिर मेरी ओर से कहीं पर भी जाकर आप MBBS कर सकते हैं, हमें कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं है। तो अभी आपने MBBS शेंगन कंट्री से करनी है, आपका दस लाख का साल का बजट है, नौ से दस लाख रुपए का बजट है, तो मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा अगर यूके से नहीं करनी इसी तरीके से यूरोपियन कंट्रीज़ में करनी है, मेरे पास यूरोपियन कंट्रीज़ है, ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में करनी है तो उसका भी मैं वे बता सकता हूँ। कहते हैं मैंने करनी मॉरिशियस से है, वो मैं कहा यार अफ्रीकन आइलैंड है, उसकी क्या पॉपुलेशन है, वहाँ पे क्या है, प्राइवेट कॉलेज, मैं समझ नहीं पाता जब वो बच्चे कहते हैं कि मोटिवेशन बहुत है, मार्केटिंग स्ट्रेटजी बहुत तकड़ी है MBBS की, जो दिखता है वो बिकता है, यही तरीके हैं। तो अगर आप सितंबर के इंटेक में, क्योंकि अभी शेंगन सारा कुछ बंद हो चुका है, शेंगन का एक तो कंट्रीज़ मेरे पास है जिनका फेब इंटेक भी होता है, जो बच्चे अपना सितंबर में एडमिशन नहीं ले पाए यूरोपियन या शेंगन कंट्री में, तो उनके लिए फेब इंटेक है। हमारे पास अभी यूरोपियन और शहरी की सारी शेंगन कंट्री क्लोज्ड हैं अभी MBBS के लिए। मैंने फिर बताया छः महीने से बारह महीने पहले कॉन्टैक्ट करिए, फिर भी जनवरी फरवरी के लिए मेरे पास इंटेक हैं, उनमें भी हम आपकी हेल्प कर सकते हैं। गधे घोड़े जैसी कंट्री में जाना है तो मैं भी भेजूंगा आपको, लेकिन जेन्युइन फ़ीस लेकर और जेन्युइन बताकर उनसे बढ़िया सर्विस दूंगा और उनसे कम पैसे लूँगा। तो अगर फिर भी आप उन कंट्रीज़ में जाना चाहते हैं तो आप Crown Immigration से संपर्क कर सकते हैं। Crown Immigration के पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। इवन MBBS करने के बाद भी अगर आपने किसी और फॉरेन कंट्री में टूरिज़्म के लिए जाना है या वहाँ से पीजी करनी है या वहाँ से फर्दर अनदर फील्ड में स्टडी करनी है तो Crown Immigration आपको ऑप्शन दे सकता है। हमारे पास हंड्रेड कंट्रीज़ हैं, not we are only promoting the MBBS, हम जनरल स्टडी को भी प्रमोट करते हैं। ऐसे ऐसे एडवांटेज कौन दे सकता है? इवन आपके पेरेंट्स ने भी उन कंट्री में जाके सेटल होना है तो उनको भी मैं ऑप्शन दे सकता हूं कि आप इस वे से वहां पे माइग्रेट हो सकते हैं। क्या वो कंसल्टेंट जो सिर्फ MBBS को प्रमोट कर रहा है इस टाइप की सर्विस प्रोवाइड कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। चलो लेट्स अभी इसको क्लोज भी कर दें, बड़ा लेक्चर दे दिया मैंने, तो डिसीजन फिर आपका ही होगा। तो इस टाइप की मैं इन्फॉर्मेटिव वीडियो डेली अपने चैनल पर एक डालता हूं। अगर आप डेली इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखना चाहते हो तो आप इमीडिएटली Crown Immigration के YouTube चैनल को सब्सक्राइब, साथ में लगे बेल आइकन जरूर पुश करें। अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी उसे लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.